अभर में कोरोना वारस का प्रकोप थमने का नाम नहीं ले रहा आपको बता दे की पूरी दुनिया में इस वक्त कोरोना से 82,000 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 14,30,000 से जादा लोग संक्रमित पाए गए है वहीं बात अगर अमेरिका की की जाए तो दुनिया के अन्य देशों की तरह है अमेरिका भी कोरोना वारस की चपेट में आ गया है नियॉक सिटी में पिछले 24 घंटों में मरने वालों की संख्या 32 के पार चले गए कोरोना से मरने वालों का याकड़ा वर्ल्ट च्रेट सेंचर पर हुए हमले में मरने वालों की संख्या से जादा है आपको बता दे कि नियॉक में कुरुणा वारस के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती चारे है और लगातार बढ़ती हुई तादात को देखते हुई लॉकडाउन की मियाध उनन 30 अप्रेल तक वहां के लिए बढ़ा दी गई है नियॉक के गवर्णर एंचू कुमोव ने इसकी घोषना भी कर दी है नियॉक अमेरिका में कुरुणा वारस का फिलहाल केंद्र बना हुआ है यहां सबसे जादा मरीज अभी तक सामने आए और अमृतिकों की संख्या भी दिनो दिन बढ़ रही है जौन हॉपकिन्स यूनिवर्सिटी के आख्रों के मताबिक अमारिका में कुरुणा वारस के 3,98,785 पुष्टमाम लेभी तक सामने आ गए है